धूमधाम के साथ मनाया जा रहा है दीपावली का पावन पर्व। खरीदारी के लिए उमड़ी आमजन और ग्रामीणों की भीड़। शांति एवं कानून व्यवस्थाएं बनाए रखने के लिए चप्पे चप्पे पर पुलिस के जवान तैनात। सरवाड़ शहर सहित समूचे उपखंड क्षेत्र में आज दीपावली का पर्व हर्षोल्लास एवं धूमधाम के साथ मनाया जा रहा है। जानकारी के अनुसार दीपावली के पर्व के मौके पर शुक्रवार की सुबह से ही शहर के विभिन्न बाजारों में खरीदारी के लिए आमजन एवं ग्रामीणों की आवक शुरू हो गई, जो कि दोपहर तक परवान चढ़ गई। शहर के सदर बाजार, सब्जी मंडी, रोडवेज बस स्टैंड, लिंक मार्ग, चमन चौराया, अजमेर कोटा राजमार्ग, सीनियर स्कूल मार्ग, विजय पथ माना आदि क्षेत्रों में में उमड़ी भीड़ के कारण लोगों को निकलने में काफी मशक्कत करनी पड़ी। शुक्रवार को आमजन एवं ग्रामीणों ने पूजा की सामग्री, गन्ने, फल, सीताफल, मिठाइयाँ, नए कपड़ों आदि की जमकर खरीदारी की। खबर लिखे जाने तक शहर के विभिन्न बाजारों में आमजन एवं ग्रामीणों की भीड़ की आवक जारी नजर आई। शहर की विभिन्न मिठाइयों की दुकानों पर भी मिठाई खरीदने के लिए लोगों की अच्छी खासी भीड़ नजर आई। दीपावली के पर्व के अवसर पर शहर के विभिन्न बाजारों में सुंदर विद्युत सजावट की गई। दीपावली के पर्व के मद्देनजर शहर में शांति, कानून एवं यातायात व्यवस्थाएं बनाए रखने के लिए थाना प्रभारी जगदीश प्रसाद के नेतृत्व में चप्पे चप्पे पर पुलिस के जवान तैनात किए गए हैं। आमजन अपने अपने घरों, प्रतिष्ठान एवं फैक्ट्रियों में मुहूर्त के अनुसार दीपावली पूजन करते हुए नजर आए तथा लोगों ने अपने अपने वाहनों की भी पूजा अर्चना की। दीपावली पूजन का कार्य आज शाम तक जारी रहेगा। दीपावली के पर्व के मौके पर समूचा शहर रोशनी से जगमगाता हुआ नजर आया और व्यापारियों एवं दुकानदारों द्वारा भी सुंदर सजावट की गई है।